नमस्कार साथियों, जय हिंद। BPSC सिविल सेवा की बम्पर वैकेंसी 1700 पदों की बात जो है तमाम न्यूज़ चैनलों के माध्यम से, अखबारों के माध्यम से आप सभी को ये पता चल गया होगा कि बहुत बड़ी वैकेंसी आ रही है। और मुझे लगता है कि चौंसठवीं वैकेंसी जो चौदह सौ पैंसठ सीट था उसको उसको भी ब्रेक किया गया है और लगभग सत्रह सौ अठारह सौ की बात की जा रही है। और कल जो है बिहार सरकार के जो पोस्ट है, बिहार सरकार ने पोस्ट, उसमें भी पोस्ट किया है कि 800 से बढ़ाकर 1700 पोस्ट किया जा रहा है। परंतु बात अभी होगी BPSC में उम्र सीमा के बढ़ोतरी को लेकर। और उम्र सीमा के बढ़ोतरी की मांग आज से नहीं हो रहा है, लगभग दो वर्ष बीत गए, लगभग 11 अक्टूबर के दिन से ही हम लोग की डिमांड लगातार चल रही है कि BPSC में जो है उम्र सीमा बढ़ोतरी होनी चाहिए थी और सैंतीस वर्ष से बढ़ाकर बयालीस वर्ष करने की मांग की गई। और मुख्यमंत्री जी से मुलाकात भी हुई, एक बार नहीं हुई, आपको पूरी तरीके से हम बता दें पाँच पाँच बार मुलाकात हुई है। एक बार जदयू के कार्यालय में हुई है, एक बार किन्हीं के सरकारी आवास कार्यक्रम में हुई है, दो बार अलग अलग कार्यक्रम में हुई है, फिर उनतीस जून को माननीय मुख्यमंत्री जी से दिल्ली में मुलाकात हुई है। और मुझे लगता है कि इस प्रदेश के तमाम नेता, जो सत्ता पक्ष तेजस्वी यादव से भी मुलाकात हुई है, कांग्रेस के नेता अजीत शर्मा हो, प्रेमचंद मिश्रा हो या अखिलेश सिंह जो अभी राज्यसभा सांसद और प्रदेश अध्यक्ष भी हैं, उनसे मुलाकात हुई है। सीपीआईएमएल के सभी नेताओं से मुलाकात हुई है, चाहे अजय कुमार हो, चाहे संदीप सौरभ हो, चाहे महबूब आलम हो, सूर्यकांत पासवान हो। आप एक बात जान लीजिए कि चाहे जेडीयू के नेता से बात आप करेंगे तो चाहे नीरज कुमार हो, चाहे रणवीर नंदन हो या पूर्व सांसद हो, या अभी की बात करेंगे तो सम्राट चौधरी जो डिप्टी सीएम है, या विजय सिन्हा जो डिप्टी सीएम है, या कई लोगों से मुलाकात हुई है। मुझे लगता है कि पूरी तरीके से जितने भी सत्ता के शीर्ष पर जो लीडर हैं उनके साथ मुलाकात हुई है। और हमारी मुलाकात अभी फिर कल श्याम रजक से हुई है। उन्होंने कहा है कि हम बात कर रहे हैं, और बात इसलिए कर रहे हैं क्योंकि BPSC में उम्र सीमा की बढ़ोतरी बिल्कुल जायज़ मांग है। आप देश के तमाम राज्यों में चले जाइए, कोई भी राज्य चले जाइए, चाहे उत्तर प्रदेश हो, झारखंड हो, हरियाणा हो, पंजाब हो, नॉर्थ ईस्ट के राज्य हो, उत्तराखंड हो, मध्य प्रदेश हो, सभी जगहों पर BPSC ने अपनी उम्र सीमा की, वहाँ की जो सिविल सेवा है परीक्षा, उसमें बढ़ोतरी की है। और उसको बढ़ाकर किसी किसी राज्य ने 40, किसी ने 42, तेलंगाना तेलंगाना एक ऐसा राज्य जहाँ 46 और सब जगहों पर है। परंतु बिहार एक ऐसा राज्य है सबसे न्यूनतम, यानी पूरे देश में सबसे न्यूनतम सैंतीस वर्ष है जो जनरल कैटेगरी के छात्रों के लिए। और उसी प्रकार से ओबीसी और एससी एसटी का दो तीन वर्ष बढ़ते हुए वो आगे बढ़ रहा है। महिलाओं का 40 वर्ष है, वो निर्धारित है।
पूरी तरीके से आज एक बैठक बुलाई गई है। सारे जितने भी BPSC सिविल सेवा के जो उम्र संबंधित जो मांग है और कई लोगों का फ़ोन कॉल लगातार आ रहा है कि एक बैठक बुलाई जाए। बैठक जो है वो कहाँ पर होगी? गांधी मैदान में लोग, लोगों के द्वारा बैठक बुलाई गई है। उस बैठक की संख्या पर ये निर्भर होगा कि आगे की अपनी मांग को किस प्रकार से अब रणनीति के तहत आगे बढ़ाना है। दूसरी तरीके से, क्योंकि BPSC में एज की, एज वाले जो लोग हैं जिनका उम्र 40 साल 42 साल हो गया है और जो चाहते हैं कि हम तीसरे इस परीक्षा में जो सत्तरवीं सिविल सेवा की वैकेंसी पंद्रह तारीख के बाद, यानी सत्रह हो गया, कभी भी वो वैकेंसी दे सकती है BPSC, क्योंकि उनके पास जो भी आज का, जो भी संबंधित विभागों के डॉक्यूमेंट हैं, बैकलॉग सीटों का जो डाटा है, वो सब सीट जो है उनके पास चला गया है। तो सत्रह सौ पदों की बात की जा रही है। इसलिए जो एज वाले लोग हैं, जो या कहीं भी बिहार में, पटना में या दिल्ली में या अन्य राज्यों में रहते हैं, वो चाहते हैं कि BPSC में तो वो पटना आकर दो तीन दिन आज आ जाएँ। आज तक जो चीज़ें पहले भी कही गई थी कि आप सत्रह तारीख तक पटना पहुँच जाएँ, और इसकी संख्या पर निर्भर करेगा कि आगे किस तरह की चीज़ें होंगी। अगर आप पाँच सात और दस की संख्या में आते हैं तो निश्चित रूप से ये संख्या, इस संख्या के दम पर आगे की चीज़ें बिल्कुल नहीं हो सकती। इसलिए हम बार बार हम हम लोगों से तरह से जितने भी प्रयास हुए, हमारे साथी विकास जी द्वारा, कमलकांत जी द्वारा और जितने भी लोग हैं, शुरू के दौर में जितने भी लोग हैं, लगभग मैक्सिमम सात लोग, आठ लोग, दस लोग, मैक्सिमम बारह लोग ही हर जगह गए। और चाहिए था सबको सिर्फ डिमांड, सिर्फ वीडियो देखना, कॉल करना, मैसेज करना कि हो जाना चाहिए। ग्रुप में भी बना, एक सौ अस्सी लोग टेलीग्राम ग्रुप में जुड़े तो व्हाट्सएप ग्रुप भी बना, कई चीज़ें ख़त्म भी हुई, फिर से कई चीज़ें की जा रही है कि एज बढ़ना चाहिए था क्योंकि बम्पर वैकेंसी है। तो आप लोगों से ये आपकी डिमांड है, ये आप, आप चाहते हैं अगर तो पटना आके रहिए दो तीन दिन, वैकेंसी के पहले तो कम से कम आपको रहना ही चाहिए। लेकिन अगर आप सिर्फ वीडियो देखने पर निर्भर हैं कि हम वीडियो देख लेंगे, एज वाले पर क्या वीडियो बनाएंगे बताइए। जब लगातार कुछ काम हो रहा था, आपको बताते चले कि अशोक चौधरी और विजय कुमार चौधरी ये दोनों सबूत हैं, चाहे वो संजय गांधी एमएलसी जो हैं वो नीतीश कुमार जी के साथी हैं और बिहार विधान परिषद के सदस्य हैं, या पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन बाबू, ये सब लोग साक्षी हैं क्योंकि अन्य मार्ग में बैठक हुई थी और डीओपीटी में फाइल बना हुआ है। अगर किन्हीं को किसी बात का शक है तो आप जाकर वी राजेंद्र जो प्रधान सचिव हैं डीओपीटी के, उनसे आप बातचीत कर लीजिए, पूछ लीजिए कि इस पर लिया गया था या एज वाले पर क्या इफेक्ट है। और लगातार हमारे साथी द्वारा प्रयास किया जा रहा है, इस सिलसिले में दिल्ली भी गए हैं कि मुख्य सचिव से मुलाकात, बिहार के मुख्य सचिव से किसी प्रकार से मुलाकात होने की संभावना को एक दिशा दिया जाए। दूसरे तरीके से अगर आप बात करेंगे तो एज वाले में किस तरह से चीज़ें हैं, इसलिए आप अपनी तरह से, हम यानी आप आप कोशिश कीजिए कि हम पटना में आकर रहें। दूसरे के देख कर, दूसरे को सुन करके वो चला जाएगा, वो कर लेगा, वीडियो बनाकर वो बता देगा ये है वो है, इस पर आप नहीं, आप क्या कर रहे हैं इस बात पर निर्भर है कि आगे की रणनीति कैसे काम करेगी। इसलिए सिविल सेवा के एज वाले मैटर पर लेकर जितनी भी चीज़ें हैं, आज अगर आप आ रहे हैं तो वो संख्या पर निर्भर होगा कि आगे किस तरह की रणनीति पर आगे एज की डिमांड सरकार के तरफ, सरकार के समक्ष लोकतांत्रिक तरीके से की जाएगी। साथियों धन्यवाद, जय हिंद।